हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल online shikshan पर। बच्चों, कल जैसे इन्फॉर्मेशन आई थी कि CTET 2021 का रिजल्ट दोबारा से जारी किया गया है, तो आप सभी ने अपना रिजल्ट तो चेक कर ही लिया होगा। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि जो प्रशिक्षु पहले फेल थे अब वो दोबारा से Revised Result होने के बाद पास हो चुके हैं। सबके मार्क्स क्यों नहीं बढ़े, इस पर भी चर्चा करेंगे। आप सभी का बहुत ज़्यादा comment आया था कल की वीडियो पर कि सर हमारा एक नंबर बढ़ा, हमारे कोई भी नंबर नहीं बढ़े, कोई चेंज नहीं हुआ, तो उस पर भी चर्चा करेंगे क्योंकि फेल जो प्रशिक्षु थे, छात्र थे, वो पास हो चुके हैं और CTET 2022 का भी इंतजार खत्म हो चुका है। जो प्रशिक्षु CTET 2021 में पास नहीं हो पाए वो बिल्कुल भी परेशान न हो, 2022 की तैयारी शुरू कर दे। जल्द ही आपका CTET 2022 के फॉर्म आ जाएंगे और इस साल के लास्ट तक आपका एग्ज़ाम होने की पूरी पूरी संभावना है। एक लगातार आपका comment ये भी आ रहा है, जैसे CTET का रिजल्ट आया है रिवाइज, ऐसे ही क्या UPTET का भी रिजल्ट आएगा, तो इस पर भी हम चर्चा करते हैं। चलिए वीडियो की करते हैं शुरुआत। ये हमारे एक सब्सक्राइबर है सौरभ, इन्होंने अपना जो रिजल्ट है CTET दिसंबर 2021 का हमारे साथ शेयर किया है, क्योंकि ये पहले फेल थे और अब ये दोबारा से जो Revised Result आया है उसमें पास हो चुके हैं। इनकी कैटेगरी आप देख सकते हैं एससी कैटेगरी के हैं और एससी ओबीसी जो आते हैं एसटी, ये सभी बयासी नंबर पर पास हो जाते हैं। तो इनका पहले रिजल्ट था पेपर वन का इक्यासी नंबर इनके डेढ़ सौ में से बन रहे थे और पेपर टू में इनके उनहत्तर नंबर बन रहे थे। तो जैसे ही इनका Revised Result आया वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो Revised Result आया है सौरभ का, एससी कैटेगरी ही है, तो बयासी नंबर इनके हो चुके हैं और ये पास हो चुके हैं, क्योंकि एससी एसटी ओबीसी बयासी नंबर पर पास होता है और जनरल नब्बे नंबर पर पास होता है CTET में। तो देखें यहाँ पर इनके बयासी मार्क्स हो चुके हैं और ये हो चुके हैं पेपर वन में पास। पेपर टू में भी इनके उनहत्तर से सत्तर नंबर हो चुके हैं, पर पेपर टू में बयासी के लिए अभी बारह नंबर की कमी थी तो ये पास नहीं हो पाए। पेपर टू इनका क्वालिफाई हो चुका है, तो पेपर टू क्वालिफाई नहीं हुआ है, पेपर फर्स्ट क्वालिफाई हो चुका है। ठीक है गाइज, अब बात करते हैं कि सबके मार्क्स क्यों नहीं बढ़े। कुछ शिफ्ट है जिनके एक एक दो दो मार्क्स बढ़े हैं क्योंकि उन क्वेश्चनों पर आपत्ति थी और कैंडिडेट आंसर सही लगाए गए थे, इसलिए उनके आंसर दोबारा से रिवाइज हुए हैं और रिजल्ट भी अपडेट करना पड़ा, तो इसलिए मार्क्स बढ़े हैं बच्चों के।
ठीक है गाइज, और CTET 2022 जल्दी फॉर्म आ जाएंगे, आप सभी अपनी तैयारी करते रहिए। UPTET का जो रिवाइज रिजल्ट है वो नहीं आएगा, आप सभी परेशान न हो। आगे UPTET की या CTET की तैयारी करिए। सिर्फ यही इस वीडियो में था। आगे की अच्छी वीडियोस और हमेशा लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप सभी इस online shikshan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में। Thank you.